जय माता दी। अल्टीमेट ज्ञान आपका हार्दिक स्वागत करता है। दोस्तों, अब व्यक्ति बार बार में सोचता है कि मैं किस देव की पूजा करूं कि मुझे अपने फल प्राप्ति शीघ्र हो जाए। अब उसकी समझ में नहीं आता और वह किसी से पता भी करता है तो जिनको जो देव प्रिय होता है वह उसी की आराधना बता देते हैं। परंतु यह बात हर व्यक्ति पर फिर सटीक नहीं बैठती। यह तो उनका अपना प्रिय देव हुआ ना। दोस्तों, इसीलिए पूजा का एक विधान हुआ सर्वदेव पूजा, जिसमें सभी देवों की पूजा बारी बारी से की जाती है। अब कोई देव रुष्ट न हो जाए। अब सर्वदेव पूजा में भी कोई ना कोई देव छूटे जाते हैं। अब देवों की हमारे यहाँ पर कोई गिनती थोड़े ना है। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा मंत्र बताऊंगा कि आप सिर्फ उस मंत्र को करेंगे तो सभी देव प्रसन्न होंगे, सभी देवी भी प्रसन्न होंगी। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कौन सा मंत्र हो सकता है। दोस्तों, इस सृष्टि की रचना ब्रह्मा से हुई और इसका पालन का जिम्मा भगवान श्री विष्णु जी ने लिया और इसके संहार का जिम्मा भगवान भोलेनाथ ने लिया। अब दोस्तों, यहीं से होता है सृष्टि का प्रारंभ। हमारी उत्पत्ति हो जाए, हमारा पालन हो जाए और अंत तो गत्वा हमारी सद्गति हो जाए, इससे बढ़िया कुछ नहीं है। और यदि इन तीन देवों की हम अर्जी मां शक्ति के साथ में लगा देते हैं एक ही मंत्र के द्वारा, तो सभी देव प्रसन्न हो जाते हैं और हमें सब कुछ मिलने लगता है।
अब ये तो हो गई ना बहुत साधारण सी बात। फिर आपको बार बार में किसी से पूछने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी कि कौन सा देव छोटा है, कौन सा देव बड़ा है, कौन सा मंत्र छोटा है, कौन सा मंत्र बड़ा है। दोस्तों, जो मैं मंत्र बता रहा हूं, यदि यह 3 मंत्र रोज कर लेंगे आप, और कर लेना बड़ा आसान है, अपने पूजा स्थान में खड़े होकर के ही इस मंत्र को 3 बार बोल दिया करें, तो समझ लेना सभी देवों की कृपा आपको प्राप्त होने लग जाएगी। अब किस दिन से शुरू करें, कब तक करें, ये आपके ऊपर निर्भर है। आप चाहे जब शुरू करें, चाहे जब समाप्त करें, वैसे अच्छा है आप करते रहें। किसी भी मंत्र को पढ़ने से, बोलने से आपके अंदर उसी वक्त से एनर्जी आनी प्रारंभ हो जाती है दोस्तों। पर विश्वास जमाना पड़ता है। आपके जीवन में चाहते हैं आप खुशहाली, सब कुछ सही चलता रहे, कोई रुकावटें ना आए, दुख ना आए, संकट ना आए, भय ना आए, तो बस यह एक मंत्र कर लेना और इस एक मंत्र को 3 बार बोल देना, सब कुछ जीवन में आपके मुताबिक ही चलने लगेगा। और मंत्र भी बड़ा आसान है। ब्रह्मा करोतु दीर्घायु, विष्णु कुर्यात संपदाम, शिवं करोतु कल्याणम, शक्ति सहितं नमस्कृतम। और इसका अर्थ भी है, ब्रह्मा हमारी दीर्घायु करे, विष्णु हमारा पालन करे, ताजीवन पालन करे, और भगवान भोलेनाथ हमारा कल्याण करे। इनके साथ में ही मैं मातृ शक्ति को भी प्रणाम करता हूं।
दोस्तों, मंत्र का जब आप प्रभाव देखेंगे तो आप वास्तव में अब किसी से नहीं पूछेंगे कि कौन सा देव छोटा बड़ा, कौन सा मंत्र छोटा बड़ा, क्या करें क्या ना करें। बस आप अपने जीवन में उतार लें। यह है एक मंत्र, और रोजाना 3 बार अपने पूजा स्थान के सामने जाकर ही पढ़ लिया करें, और पढ़ते पढ़ते ही याद भी हो जाएगा। अच्छा लगता है तो अपने यार दोस्तों को बता दें। आपके लिए सिर्फ इतना ही, आप अपने लाइक का ध्यान रखें। शेष फिर मिलते हैं दोस्तों नए अंक के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।